हेलो स्टुडेंट वेल्कम है आप सभी का आपकी अपनी अकाउंटिंग के ग्लास में तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था गूर्स एंड सर्विस टेक्स उसकी हम इंपोर्टन डेफिनेशन्स पढ़ रहे थे तो इंपोर्टन डेफिनेशन्स में हमने शेडूल तक पढ़ लि सिक्यूरिटीज की ठीक है नेक्स्ट डेफिनेशन आ जाएगी किसकी सिक्यूरिटीज की आ जाएगी तो देखें सिक्यूरिटीज का मतलब क्या होता है हिंदी में इन्हें कहते हैं प्रती बूतिया ठीक है हिंदी में हम इन्हें क्या कहते हैं प्रती बूतिया ठीक है रतीब बूतिया कहते हैं अब होता क्या है देखे है security shall have the same meaning as assigned to it in the clause H of the section 2 of the securities contract securities contract regulation act of 1956 तो security की वही definition है जो की securities contract and regulation act 1956 के अंदर जो लिखी हुई definition है वही definition यहाँ पर मानी जाएगी ठीक है प्रतीबूतियों में जो definition अब तक हमने पड़ी है securities contract regulation act के according वही यहाँ पर GST Act के अंदर मानी गई है ठीक है यह यहाँ पर कहने का ताक्तरिया है फिर बात करते है आगे अगर हिंदी में सुनना चाहे तो प्रतीबूतियों का अर्थ उसी रूप में होगा जो इसे प्रतीबूति सवींदा अधिनियम 1956 की दारा के खंड एच में दे रखा है ठीक है दारा दो का जो खंड एच है clause H उसके अंदर जो बताया गया है वही होगा ठीक है फिर बात करते है next definition की next definition देखिए next है हमारे सामने service की ठीक है जिन हम क्या कह सकते हैं सेवाए तो सेवाए क्या होता है वो अभी हम देखते हैं हिंदी में कहा जाएगा सेवाए next service means anything other than goods money and securities but includes activity relating to use of money or itself conversion by cash or by any other mode from one from currency or denominations to the another from currency or denominations to the another combination for which a separate consideration is charge तो सेवाओ का मतलब क्या होगा सेवाओ से आशे माल धन या प्रतिपूतियों से बिन ऐसी चीछ से हैं किन्तों इसमें धन का उप्योग नकद या किसी अन्य रिति से एक करंसी या अंकित मुल्य का किसी अन्य रूप करंसी या अंकित मुल्य में उसका ऐसा परिव सब्सक्राइब यूद्फल हो सम्मिलित है उसे समंधिक रिया कला भी खारे इसके अंदर सम्मिलित है यह था हिंदी में कि तो हाम इसे जणरल लैंग्विज में देखे तो सर्वीस का मतलब कोई ऐसा काम या कोई ऐसा हम कह सकते हैं जो कि क्या नहीं हो जो कि गूर्ड नहीं हो ठीके जो की goods नहीं हो money नहीं हो securities नहीं हो ठीके लेकिन इसके अंदर कौन से activity आ जाती है activity आ जाती है use of money की ठीके money use करने की और its conversion और इसको बदलने की ठीके by cash और by any other mode from one from currency or denomination मतलब इसके अंदर क्या क्या नहीं आते हैं इसके अंदर goods money और सिक्वारिटी नहीं आते हैं लेकिन इसके अंदर कौन से activity आती है money और उसको बदलने की जो भी प्रक्रिया है चाहे हम उसे cash में बदले चाहे हम उसे other currency या other Denomination में बदले तो यह जो प्रॉसेस ये जो एक्टिविटी से यह है वो इसके अंदर गह tarksmith नहीं आती है ठीकर यह यह यहां पर आपको बताया गया है सर्वीस का मतलब मियदे अलावा बाकि सारी यह ज़ाँ वह हुर्ण या फिर उसके वो ईयोजित है थिलेटेड कर तो हो प smokes हैं हम next definition की next definition देखिए next definition है आपके सामने state की ठीक है state state का मतलब क्या होता है राज्य स्टेट का मतलब क्या होगा राज्य ठीक है राज्य का वह किसमें आ जाती है राज्य की केटेगरी कें अंदर आ जाती है ठीक है तो स्टेट तो हमें पता ही है नौर्मली जो हमारी तो राज्यकर का मतलब क्या होगा state tax means the tax live under any state goods and service tax act ठीक है जो SGST होता है ना SGST ठीक है तो ऐसा कोई भी टेक्स जो कि किसके अंदर में charge किया गया हो SGST Act के अंदर में charge किया गया हो ठीक है स्टेक्स क्या है state goods and service tax ठीक है तो इस्टेट बूर्स अंदर अगर कोई टेक्स लगा है तो वो टेक्स आपके क्या कहलाएगा इस्टेट टेक्स कहलाएगा ठीक है तो यहां पर स्टेट टेक्स का यह मतलब होगा फिर बात करते हैं next definitions की next definition देखें किसके आती है supplier की स्टेक्स का मतलब क्या होता है पूर्ति करता जिसे हिंदी में निया है पूर्ति करता कहते हैं इसे हिंदी में पूर्ति करता पाहा जाता है पूर्ती करता का मतलब क्या होता है देखिए Supplier in relation to any goods or service or both Shall mean the person supplying the said goods or service or both and shall include an agent acting as such on behalf of such supplier in relation to the goods or service or both supplied तो देखिए Supplier के अंदर कोई भी ऐसा person आ जाता है जो क्या करता है किसे भी goods या फिर किसे भी service या फिर दोलों का क्या करता है Supplier करता है और इसमें एक agent भी आ जाता है जो कि किसी supplier के भी हाफ पर क्या करता है goods या service को क्या करता है Supplier करता है ठीक है जो सप्लाइर होता है उसका मतलब यह होता है कि कोई भी ऐसा person जो कि या फिर दोलों ठीक है या फिर उसकी जगें पर कोई agent जो कि उसकी तरफ से क्या करता है गूर्स या सर्विस को सप्लाइ करता है तो वो भी इसके अंदर आ जाता है ठीक है फिर बात करते हैं tax period tax period को हिंदी में कहेंगे हम करवधी इसे हम कहेंगे करवधी करवधी का मतलब देखें क्या होता है tax period का tax period means the period for which the return is required to be furnished तो tax period का मतलब वोस time period से होगा जिस time period में आपका जो gst return है ठीक है gst return को furnish किया जाएगा वो जो time period है वो time period ही आपका क्या कहलाएगा tax period कहलाएगा ठीक है जिस time period में आपको gst return को furnish करना है वो time period ही आपका क्या कहलाएगा tax period कहलाएगा ठीक है फिर बात करते हैं हम next definition की इस डेफिनिशन आती है हमारे सामने taxable person taxable person का मतलब क्या होगा कर योग्य व्यक्ति ऐसा कोई भी person पर योग्य व्यक्ति जिस पर क्या लगना चाहिए या जिसको कर देने के लिए जो क्या है लाइबल है तो देखें अटेक्सिबल परसन मेंस परसन वीजिस्टर और लाइबल जिसको की इस एक्ट के अंदर कोई भी टेक्स देना क्या है उसकी लाइबलिटी है तो वह परसन क्या कहलाता है टेक्सेबल परसन कहलाता है ठीक है समझ में आ रहा है clear ठीके फिर चलते हैं next taxable supply की तरफ taxable supply का मतलब क्या होगा कारियोग्यपूर्थी taxable supply का मतलब होगा कारियोग्यपूर्थी कारियोग्यपूर्थी का मतलब क्या होगा taxable supply means a supply of goods or service या फिर दोनों ठीके which is liable to a tax under this act मतलब ऐसे कोई भी goods की या फिर services की या दोनों की क्या है supply जिसका कि इस एक्ट के अंदर क्या हो tax देने के लिए उत्तरदाई हो ठीक है ऐसे कोई भी supply जिसकी बज़े से इस tax के अंदर सॉरी इस एक्ट के अंदर कोई भी tax बन रहा हो वो जो supply होगी वो supply आपके क्या कहलाईगी taxable supply कहलाईगी ठीक है समझ में आ रहा है यह भी तो कोई भी ऐसे supply या कोई भी ऐसी goods की service की या दोनों की supply जिसको की इस एक्ट के अंदर में जिसमें tax लगना है तो वो आपके taxable supply कहलाईगी ठीक है फिर बात करते हैं नेक्स्ट definition की नेक्स definition आ जाएगी taxable territories ठीक है taxable territory को हिंदी में हम क्या कहेंगे कर योग्य शेत्र ठीक है क्या कहेंगे कर योग्य शेत्र कर योग्य शेत्र की बात करें तो taxable territory means the territory to which the provision of this act apply तो taxable territory का मतलब कोई भी ऐसे territory या कोई भी ऐसे शेत्र से है ठीक है जिसके प्रोविजन जो है इस एक्ट के प्रोविजन उसके उपर apply होते हो ठीक है जिस पर GST Act के जो प्रोविजन है वो क्या होते हो apply होते हो वो एरिया वो शेत्र ठीक है वह बाला क्या कह सकते हैं हम एरिया क्या सकते हैं वो एरिया क्या कहलाईगा आपके taxable territory कहलाईगा ठीक है अब बात करते हैं हम next नेक्स्ट आ जाता है तेली communication services गश्ट कि आएगा आपके तेली communication service को हम हिंदी में क्या जहते हैं दूर संचार सेवाय क्या कहते हैं दूर संचार सेवाए दूर संचार सेवाए इसका मतलब क्या होता है it means service of any description जिसके अंदर क्या आता है including electronic mail जिसके अंदर electronic mail आता है फिर क्या आता है वाइस mail आता है फिर क्या आता है data services आती है और iitt ax services आ जाती है और क्या आता है video text आ जाता है फिर फिर हम बात करें तो क्या जाते है विडियो टेक्स तरविज फिर radio, radio paying एंड फिर और आ जाता है Cellular, Mobile, Telephone Services, ठीके, विच आगे भी है which is made available to users by means of any transmission or reception of the signs, signals, writing, images, sound, intelligence of any nature by wire, radio, visual और other electromagnetic means, ठीके, तो देखे, यहाँ पर क्या बात की गई है telecommunication services के अंदर, ठीके, कोई भी ऐसी क्या आ जाती है, service आ जाती है या कोई भी ऐसी description, service of description आ जाता है, ठीके, जिसमें हम electronic email की बात करें voice mail, data service, audio text वगर यह जो हम देखते हैं, जिसे हम कह सकते हैं, social media वगर ठीके, तो इस प्रकार की जो services होती है ठीके, बाकी और भी जो business की है, video text होता है, जो हम online webinar वगर करते हैं, cellular, mobile, online, जितनी भी जो सारी activities होती है ठीके, वो सारी activities इसके अंदर आ जाती है, ठीके, अब बात करते हैं, next, यह समझ में आया होगा, देखिए वापस एक बार देख लीजी अगर definition clear नहीं हुई है तो देखिए क्या कहना चाहरे है, कि it means service of any description, including electronic mail, voicemail, data service, audio text services, video text services, radio paying and cellular mobile telephone services, ठीके, जो की क्या, जिसके बारे में क्या बता रहे हैं, which is made available to users by means of any transmissions or reception of science, signals, writing, images and sound or intelligence of any nature by wire, radio, usual, visual or other electromagnetic means तो देखिए हम हिंदी में कह सकते हैं, कि जो ये तेलि कम्मिनिकेशन services होती है, वो कोई भी East service हो सकती है, जिसे कि किसी दूसरे यूजर को कोई भी सिगनल या कोई भी जो साइन है, कोई भी लेख है, आकरती है, दुवनी है, प्रसारन है या तो हम धेज सकते है या हम उसे ग्रहन कर सकते है चाहे उसे तार की मदध से करे, चाहे रेडियो की मदध से या किसे भी electromagnetic उपकरन की साहता से करे तो वो सारे जो service है या वो जो activity है वो इसके अंदर आ जाती है फिर हम आगे बात करते है usual place of residence usual place of residence इसे हम क्या कहेंगे हिंदी में निवास का सामान्य इस्थान क्या कहेंगे हम निवास का सामान्य इस्थान अब देखिए इसका मतलब क्या होगा usual place residence means इसका क्या मतलब होगा इसमें अब बात की जारी है पहले किसकी पहले बात की जारी है in case of individual ठीक है एक व्यक्ति के संदर में the place where he ordinary resides ठीक है जहां पे वो रहता है तो देखिए एक सामान्य व्यक्ति के संदर में अगर हम बात करें या एक individual की regarding अगर हम बात करें तो normally वो जहां पे residence है उस इंसान का वो place क्या कहलाएगा आपके ordinary resident कहलाएगा निवास का सामान्य इस्थान कहलाएगा अब बात करते हैं किस की अब बात करते हैं other case की ठीक है दूसरे cases में the place where the person is incorporated और otherwise legally constituted ठीक है अब देखिए other case का मतलब यह है कि वो इंसान नहीं है ठीक है कोई individual नहीं है कोई दूसरी corporate body है या कोई दूसरा business है तो उसकी condition में अगर हम residence का अगर place की बात करें तो वो कौन सा place आ जाएगा जहां पे उसका क्या हो incorporation हुआ हो जहां पे क्या हो incorporation हुआ हो या फिर जहां पे वो legally constituted मतलब उसका construction हुआ हो ठीक है मतलब जो business की बात कर रहे other cases में business की बात कर रहे है किसी भी form of business की तो जहां पे वो incorporated होता है या जहां पे भी वो constituted होता है वो जगे ही उसकी क्या कहलाती है usual place of residence कहलाती है ठीक है फिर हम आगे बात करते हैं next की next definition देखिए next definition आ जाती है valid return की है ठीक है valid return का मतलब देखिए क्या होता है हिंदी में बैद्य विब्रणी इसे हम हिंदी में कहते हैं बैद्य विब्रणी विब्रणी की अगर हम बात करें तो देखिए क्या होगा बैलिड रिटन मींस और रिटन फर्निश अंडर सब सेक्शन फर्स्ट आफ सेक्शन थर्टी नाइन और विच्ट असे टेक्स हैं पेड इन फुल ठीक है तो बैलिड रिटन का मतलब उस रिटन से होगा जो की कि सब सेक्शन जो कि कौनसी सब सेक्शन सब सेक्शन फर्सट अफ सेक्श्ट सरेटी नाइन के अंदर प्र नीश क्या गया हो ठीक है तो जो रिटन होता और पातला है और लो मेरे बाद और मेट्षेशन तरी पर से चुका दिया गया फिर बात करेंगे हम नेक्स्ट आगे लेक्स्ट हम बात करते हैं I ऑफ together की यहそれでは last definition है हमारी ठीक है इस GST की last definition है फाइनली तो देखिए next definition है वाउचर वाउचर को हिंदी में क्या बोलते है बीजग या प्रमाणक ठीक है क्या बोलते है बीजग बीजग कह सकते हैं या फिर प्रमाणक भी कह सकते हैं लेकिन यहां पर जो मोस्ट अप्रोप्रेट मीनिंग है वो क्या है वो है बीजग ठीक है तो देखिये वाउचर का मतलब क्या होता है वाउचर मिन्स एन इंस्ट्रुमेंट वेर देर इस अन अब्लिगेशन तो एक्सेप इत अज़ुक्त बीजग इंसे इस अज़ुक्त पार्ट और पार्ट अव कनूशिटेशन फॉर एस सप्ला to be to be supplied or the identities of their, यह दियर है न, identities of their, यह है आपके इंस्ट्रूमेंट इसल्फ और इन रिलेटेट दोकुमेंटेशन इंक्लूदिंग दे टर्म्स एंड कंडिशन आप यूज आप सच इंस्ट्रूमेंट, तो देखे हम अगर वाउचर के बाद करें, तो वाउचर एक ऐसा डॉक्योमेंट होता है, जो कि हम किसी goods या service या फिर दोनों के, ठीक है या करने के बदले में, उन्हें बेशने के बदले में, ठीक है या हमकी supply करने के बदले में हम उसे क्या करते हैं accept करते हैं तो एक ऐसा document जिसे कि हम as a consideration या फिर part of consideration हम क्या करते हैं उसे accept करते हैं किसके बदले में supply of goods or service और both ठीके आपने देखा होगा कि एक businessman ने किसी को कुछ यगन बेचा है good supply किया है तो बदले में वो इसको क्या करेगा वाउचर लिखके देगा ठीके उसके उपर क्या लिखा हुआ होता है जिसको हमने supply किया है goods recipients जो होता है प्राफ्त करता उसका नाम वगर भी लिखा होता है ठीके तो यह तरगा क्या क्या सकते हम document है जो as a consideration या part of consideration यूज आता है ठीके यह एक तरगा instrument है जिसे use किया जाता है समझ में आ गया तो यह आपने पहले भी पढ़ा हुआ है इसके बारे में तो ठीके तो यह था आपका वाउचर और यह थी आपके last definition GST की ठीके अब definition जो है हमारे वो पूरा complete हो चुका है definition वाला पार्ट इतनी सारी जो 82 definitions है वो हमने की है इसके अलावा भी बहुत सारी definitions है हमने सारी नहीं की है क्योंकि act में तो बहुत सारी definitions दे रखी है section 2 के subsection 20 या 21 तक definitions है तो हमने काफी सारी तो उसमें से जो important important थी वो की है मैंने section के according नहीं करवाई है लेकिन जो definition थी वो मैंने definition के साथ से करवाई है ठीक है और बाकी जो registration process है वो हम आगा